हेलो दोस्तों 80s और 90s के टेलीविज़न में अपनी धाक जमा चुके और प्रेजेंट डे movies में अपने कैरेक्टर्स और सपोर्टिंग एक्टर रोल के लिए फेमस Pavan Malhotra ने एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को दिए हैं close to four decades. Recently ये आपको दिखेंगे SonyLiv की highly anticipated web series Tabbar में। आइए डिस्कस करते हैं the lifes and times of Pavan Malhotra by telling you 15 interesting facts about him. Delhi के न्यू राजेंद्र नगर में 1958 में जन्मे Pavan Malhotra के फादर का था मशीन टूल्स का बिजनेस और उनके पिताजी यही चाहते थे कि वो भी इसी में ही उनका हाथ बटाए। मानस्थली स्कूल से ट्वेल्थ और दिल्ली यूनिवर्सिटी के हंसराज कॉलेज से आर्ट्स में ग्रेजुएशन करते करते पवन जी का इंटरेस्ट प्लेज में काफ़ी बढ़ गया और उनका ज़्यादातर टाइम इसी में जाने लगा। इनिशियली समर वेकेशंस में उनके कुछ फ्रेंड्स ने उन्हें प्ले में जस्ट पार्टिसिपेट करने को कहा था, बट बाद में उन्हें इसका चस्का ही लग गया। जब रिचर्ड एटनबरो गांधी बना रहे थे तो Pavan as an assistant in costume department यानी कि एज अ ड्रेसमैन उनके साथ जुड़ गए और एटनबरो उनके काम से काफ़ी खुश थे। इस दौरान Indian Film Industry में एक सिनेमा का पैरेलल वेव चल रहा था और नए डायरेक्टर और आर्टिस्ट उभर के आ रहे थे, जहां एक तरफ हमें पॉपुलर movies हिम्मत वाला, बेताब, तोहफा, मकसद, राम तेरी गंगा मैली और सागर मिल रही थी, वहीं पैरेलल सिनेमा या कहूँ तो आर्ट movies में हमें ऑल टाइम क्लासिक जाने भी दो यारो, मोहन जोशी हाजिर हो और Vidhu Vinod Chopra directed highly underrated movie Khamosh दी। उन दिनों एनएफडीसी यानी कि नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का एक बड़ा हाथ था इन आर्ट movies की एग्जीक्यूशन में। movies जिनमें गाना बजाना तो नहीं पर सीरियस रियलिस्टिक एंटरटेनमेंट था। पवन जी ने इन ऑल्टरनेट movies में प्रोडक्शन असिस्टेंट की बागडोर संभाल ली। दूरदर्शन का उन दिनों में एक बड़ा रोल था। नुक्कड़, ये जो है जिंदगी, सीरियल्स पे असिस्ट करते करते उनको इनमें छोटे छोटे रोल्स भी करने को मिले।
क्या है तेरे अंदर?
अरे उनके पास पैसा है, पढ़ाई है तो क्या हुआ? अपने पास जोश है, हिम्मत है, ताकत है। अपन फालतू नहीं है।
One of the most successful shows of all times हम लोग और बुनियाद में उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर का काम किया। यूं तो पंकज पराशर की अब आएगा मज़ा और खामोश में वो पहले ही काम कर चुके थे, बट उनको रियल ब्रेक मशहूर national award winner Buddhadev Das Gupta की बंगाली मूवी बाघ बहादुर में मिला। 1989 में बनी बाघ बहादुर में वो अपने आप को टाइगर जैसा पेंट करके गांव-गांव घूमते हैं और नाच करके सबका दिल बहलाते हैं। फिल्म के थ्रू गांव की ज़िंदगी की हार्डशिप्स की स्ट्रगल्स दिखाई गई हैं। बाघ बहादुर को मिला 1989 का national award for the best feature film और मल्होत्रा जी को बहुत सारा रिकग्निशन।
सैयद अख्तर मिर्ज़ा साहब पवन जी के साथ मोहन जोशी हाजिर हो पे पहले ही काम कर चुके थे और जब सलीम लंगड़े पे मत रो पे काम शुरू हुआ था तो वो किसी और को ध्यान में रख के स्क्रिप्ट बन रही थी। बट विधि का विधान और लक फैक्टर बीच में आया और पवन जी की झोली में ये मूवी आ गिरी। मूवी में उन्होंने मुंबई में लेट एटीज़ और अर्ली नाइन्टीज़ के एक मुस्लिम टपोरी का रोल किया। Film is a very beautiful commentary on the Hindu Muslim divide. दो घंटे से भी कम ये मूवी अवेलेबल है अमेजॉन प्राइम पे सबके लिए। फ़िल्म काफ़ी रेलिवेंट है in the current scheme of things in the country. Film का टाइटल हटके है और मैंने भी इसे काफ़ी टाइम तक नहीं देखा था, but it's really very engaging. और तो और सलीम लंगड़े पे मत रो में उनके भाई का नाम जावेद होता है, रेफरेंस टू सलीम जावेद, जिनकी जोड़ी उन दिनों टूट चुकी थी। सलीम लंगड़े पे मत रो ने जीता national film for the best feature film in Hindi. Bhiwandi दंगों पे बनी मूवी को बेस्ट सिनेमेटोग्राफी भी मिला और पवन जी को बहुत सारी वाहवाही।
मेरा नाम सलीम है, हिंदुस्तानी है मैं। मेरे को इज्जत से जीने का है, इज्जत से जीने का है मेरे को।
मल्होत्रा साहब ने दो फॉरेन कोलैबोरेशन मूवीज में भी काम किया। ये थी सिटी ऑफ जॉय और brothers in trouble. City of Joy में थे मशहूर Hollywood actor and the star of movies like Dirty Dancing and Ghost Patrick Swayze, और साथ दिया था शबाना आज़मी और ओम पुरी ने। ब्रदर्स इन ट्रबल एक इलीगल इमिग्रेंट स्टोरी थी जिसमें एक पाकिस्तानी इमिग्रेंट इंग्लैंड में जाके फंस जाता है। दोनों ही मूवीज में मल्होत्रा जी का काम सराहनीय रहा।
ओए, तेरे को पता भी है मुझे क्या चाहिए?
यही चाहिए।
यही नहीं चाहिए, चांप लेकर आ।
जी।
छोड़ो इसे यार। तू बहुत नरम दिल का है। ए चल, खड़ा खड़ा मेरा थोड़ा मत देख, जल्दी।
1999 में आई दीपा मेहता की अर्थ में पवन आमिर या राहुल खन्ना का रोल ज़्यादा पसंद कर रहे थे, बट जब दीपा ने पूरी कहानी बताई कि कैसे स्टोरी पार्टीशन से डील करती है तो उन्होंने एक कसाई, एक बुचर का रोल को भी हाँ कर दिया। ये इसलिए क्योंकि उनके खुद के फादर भी पार्टीशन के टाइम इंडिया आए थे। ब्लैक फ्राइडे में टाइगर मेमन का रोल कोई कैसे भूल सकता है। पवन जी का कहना है कि उन्होंने इस रोल के लिए कभी किसी को अप्रोच नहीं किया और अनुराग कश्यप उनके पुराने काम से इतने इन्फ्लुएंस थे कि खुद ही उन्होंने मूवी का one of the main characters उनको दे दिया। Pavan Malhotra जी को भी मूवीज़ में रिजेक्शन देखने को मिला था। नुक्कड़ और ये जो है ज़िंदगी में छोटे छोटे रोल्स करने के बाद उन्हें बड़ी मूवीज़ में ब्रेक नहीं मिलता था। प्रोड्यूसर्स का कहना था कि जब फ्री में ही लोगों ने आपको टीवी पे देख लिया है तो हॉल पे टिकट देख के आपको कौन क्यों देखेगा। यहाँ पे वो कहते हैं कि शाहरुख खान उनके लिए एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन रहे, क्योंकि शाहरुख ने भी टीवी पे काम किया था, पर उसके बाद भी एक आउटसाइडर होने के बाद भी उन्होंने मूवीज़ में अपनी धाक जमाई। शाहरुख भी पवन जी की ही तरह दिल्ली से थे और उन्होंने भी हंसराज कॉलेज से अपनी पढ़ाई की।
हाल ही में पवन जी ने दिल्ली छः, जब वी मेट, रुस्तम और डॉन में काम किया। भाग मिल्खा भाग में फरहान अख्तर की कोच की भूमिका भी निभाई। Disney Hotstar के Grahan में उनका काम काफ़ी सराहा गया। हेयर्स विशिंग SonyLiv पे Tabbar भी उनकी फिल्मोग्राफी में एक माइलस्टोन साबित हो। दोस्तों, ये था आज का video telling you about the 15 interesting facts of Pawan Raj Malhotra. Channel पे पुराने हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दो, नए हो तो बेल आइकन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो यारो, ताकि जब भी वीडियो डालूं सारी नोटिफिकेशंस आए आप पर सबसे पहले। मिलूंगा अगले वीडियो में। है एक लॉन्ग वीकेंड, बने रहिए चैनल के साथ। अलविदा यारो।